क्लास 12 मैट्स एंसे आरिटी का चैप्टर नमबर 6 हम लोग सुरू करने जा रहे हैं आउकलज के अनुपरियोग तो सबसे पहला जो अनुपरियोग हम लोग करेंगे रासियों के परिवर्तन की दर से संबंधित रहेगी तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं उसके बाद कॉइस्टन करेंगे तो समझ में आएगा पुरा रासियों के परिवर्तन की दर रासियों के परिवर्तन की दर rate of change of quantity rate of change of quantity तो अब कलज जो हमारा परिभासित है हम लोग जानते हैं किसको बोलते हैं डी वाई बाई डी एक्स होता है अगर हमारा वाई कोई है फलन वो एक्स का फलन है वाई हमारा एक्स का फलन है इसको हम लोग ऐसे पढ़ते हैं कि वाई एक्स का फलन है इसका मतलब क्या होता है कि y हमारा जो है ये x पे defend करता है y x पर निर्भर करता है इसको ऐसे भी बोल सकते हैं y x पर निर्भर करता है तो और x हमारा क्या है अचर है श्री एक समारा क्या है चर है और y हमारा कौन सा चर है जो x पर निर्भर करता है x पर निर्भर करता है y इसको बोलते हैं independent इसको बोलते हैं independent variable इंडिपेंडेंडेंट वैरीयबिल और इसको बोलते हैं dependent variable यानि जैसे जैसे आपका एक्जामपल के रोप में जैसे y equal to आपका 3x square plus 2x एक फलन है तो y हमारा क्या है x पर निर्भर कर रहा है x हमारा क्या है independent variable है और y dependent variable है तो जैसे जैसे x की value बदलेगी वैसे वैसे हमारा y की value भी बदलती चली जाती है जैसे x equal to 1 पर अगर आप y निकालें तो y equal to होगा 3 into 1 का square plus 2 into 1 यानि x equal to 1 पर y की value 5 होगी तो किसी भी x के लिए y की value निकाली जा सकती है तो जो dy by dx हम लोग परिभासित करते हैं कि y में परिवर्तन x के सापेज y में परिवर्तन के दर x के सापेज तो इसको हम लोग जो परिवर्तन x के सापेज y में परिवर्तन की दर अब इसको एक पूरा जो है ओकलाच का concept समझने के लिए पूरा एक आप एक simple सा example समझे कि जैसे हम लोग जानते हैं कि कोई हमारा जो गोला होता है इस फेर अगर इसकी तरिज्जा आर है इसकी तरिज्जा आर है तो इसका जो प्रिष्ठिय छेतरफल होता है गोले का ये बिरित नहीं है ये क्या है गोला है हमारा फ्रिष्ठिय छेतरफल का जो फार्मूला होता है अगर फ्रिष्ठिय छेतरफल का लोग एस से ने रूपित करें तो ये क्या होता है फोर पाई आर स्क्वाइर यानि एस एक्वल टू फोर पाई आर स्क्वाइर यानि गोले का फृरिष्टिय छेतरफल हमारा गोले की तरिज्जा पर निर्भर करता है जैसे जैसे आप तरिज्जा जो है बदलेंगे वह से वह से हमारा जो है गोले का सरफिस यानि फृरिष्टिय छेतरफल भी बदलता चला जाएगा तो जैसे जैसे अगर R equal to आपका 1 है, one unit है आपका तो जो पिलिश्टे छेतरफल क्या होगा आपका 4 πाइbs होगा unit, और अगर R equal to आपका 2 है, तो जो पिलिश्टे छेतरफल क्या होगा, 2 दूनी 4 और यह 16 पाइँ हो जाएगा तो R equal to 1 पे surface यानि क्रिष्टिय छेतरफल हमारा कितना है 4 पाई R equal to 2 पे हमारा है 16 पाई तो अगर इसमें हम लोग D S by D R अब यह हमारा जो सर्फेस एरिया है यह त्रिज्जा का फलन है जैसे जैसे आप त्रिज्जा की वैलू रखोंगे वैसे वैसे सर्फेस एरिया भी आपका मिलता चला जाएगा अब D S by D R यानि क्रिष्टिय छेतरफल में त्रिज्जा के सापेच जो परिवर्तन की दर इसका भी हमारा क्या होता है इसको डिफ्रेंसेशन करने से आता है तो इसको दो चोक आठ पाई आर यानि इसमें आप किसी भी आर की वैलू पुट करेंगे तो आपको D S Y D R यानि त्रिज्जा में आपका एकांग परिवर्तन करने से उस आर के लिए हमारा किसी भी आर के लिए जैसे अब एक्जाम्पल के रोप में जैसे देखिए अगर एक्वल टू पे तो D S Y D R D S Y D R at R equal to 2 यानि त्रिज्जा जब दो यूनिट है तब पिरिष्टेच हेतरफल में त्रिज्जा के सापेच जो परिवर्तन के दर होगी 8 Pi into R यानि क्या होगा या 16 Pi तो किसी भी समय हम लोग जो है किसी भी त्रिज्जा पे उस समय जो है त्रिज्जा के सापेच अपना पिरिष्टेच छेतरफल कैसे बदल रहा है उसमें एक फलन हम लोग प्राप्त कर लेते हैं दिफ्रेंसेशन करके तो इसको अगर डियास वाई डियार को हम लोग पढ़ें तो क्या पढ़ेंगे फ्रिष्टेच छेतरफल में फ्रिष्टेच छेतरफल में तिरिज्जा के सापेच परिवर्तन की दर प्रिश्टिय शेतरफल में तरिज्जा के सापेच परिवर्तन की दर्व यानि अगर DR जो है तरिज्जा चेंज करने से प्रिश्टिय शेतरफल में DS चेंज हो गया यानि तरिज्जा आपने अगर DR चेंज किया तो प्रिश्टिय शेतरफल में DS चेंज हो गया ठीक है तो unit radius में परवर्तन से dsy dr यानि एक आंक जो है तिर्जिया के बदलने से एक आंक तिर्जिया के बदलने से हमारा ds में जो परवर्तन हो रहा है वही dsy dr हो गया तो पहला application आप लोग जो करेंगे यही जो परवर्तन की दर तो y equal to function of x है तो dy by dx हमारा क्या होता है x के साप h y में परवर्तन की दर और अगर इसको आप ऐसे लिखें कि dy by dx at x equal to x not तो x equal to x not रख देंगे तो यह हमारा क्या हो गया x के साप h y में परवर्तन की दर x के साप h y में परवर्तन की दर कब है यह जब x बराबर x0 है इसका मतलब क्या है कि जो परिवर्तन की दर्व होती है वो x पे x की value पे निर्भर करती है जैसे यहाँ पे आपका जो dsydr है 8πr है जब r equal to 2 है तो dsydr आपका 16πr है लेकिन अगर r equal to 1 पे देखें यहीं पे देखें जब r equal to 1 है तो dsydr at r equal to 1 तो r equal to 1 इसमें रख देंगे तो यह क्या हो जाएगा 8π तो जब r equal to 1 है तो फिर्टेच हेतरफल में परिवर्तन तरज्या के सापेच 8πr है लेकिन जब r equal to 2 है तो यह 16πr हो गया यानि जब तरज्या की value जादा होती है तो परिवर्तन की दर ज्यादा होती है एक आंग परिवर्तन से तो इसलिए इसका मतलब होगा कि x के सापेच y में परिवर्तन की दर जब x बराबर x नार्ट है हम लोग रख देंगे अब इसके हम लोग कुछ question करेंगे example जो आपका NCRT book में दिया है इससे हमारा पूरा concept clear होगा और differentiation आपको पता ही है तो उसी का यूई होगा तो सबसे पहला example नंबर one जो NCRT book में भी आपका दिया है बृत के छेतरफल में परिवर्तन की दर इसकी तरज्या R के सापेच ग्याद कीजिए जब R बराबर 5 cm है देखे एकदम समझ के करेंगे हम लोग ऐसा नहीं कि केवल question हम लोग साल करना चाहते हैं हम लोग पुरा समझेंगे कि सच में हम कर क्या रहे हैं तो यह हमारा जो हो गया बृत अगर बृत की तरज्या R है यह आपका बृत होगा तो बृत की तरज्या R है तो बृत का जो छेतरफल होता है बृत का छेतरफल A से अगर हम लोग देनोट करें तो यह क्या होता है पाई R स्कॉाइर यानि जो बृत का यह छेतरफल होता है ये बृत की तरिज्या पर निर्भर करता है एकाथ को एक सब्सक्राइब लोग डिटेल से समझ लेते हैं इसका मतलब क्या हो गया कि बृत का छेत्रफल बृत का छेत्रफल बृत की तरिज्या पर निर्भर करता है जैसे जैसे आप तरिज्या बतलोगे तिर्जा चेंज करते जाओगे ब्रित का छेतरफल भी बदलता चला जाएगा और अगर हम लोग एक कहें ब्रित का ब्रित माना हम लोग क्या कहेंगे कि माना ब्रित की तिर्जा आर है तो ब्रित की तिर्जा आर है तथा ब्रित का छेतरफल ए है तो हमको पता है कि A बराबर क्या होता है ब्रित का जो छेतरफल होता है A बराबर पाई आर स्क्वाइर यानि ब्रित का छेतरफल और ब्रित की तिर्ज्या में ये संबंध हमको पता चल गया अब बृत के छे तरफल में परवर्तन की दर इसकी तरिज्जा R के सापेच यानि D-A-Y-D-R निकालना है हमको D-A-Y-D-R तो इसमें हम लोग क्या करेंगे? D-A-Y-D-R यानि R के सापेच हम लोग ओकलन कर देंगे तो D-A-Y-D-R हमारा क्या हो जाएगा? पाई तो कॉंस्टेंट हमारा और R स्कायर का हो जाएगा 2R तो D-A-Y-D-R हमारा क्या हो गया? 2 पाई R ये हो गया अब D-A-Y-D-R हमको क्या चाहिए? जब R बराबर 5 सेंटीमीटर हो तो D-A-Y-D-R कब जब R बराबर 5 सेंटीमीटर D-A-Y-D-R हो जाएगा 2Pi इंटी R R की बहलों हम लोग रख देंगे 5 सेंटीमीटर तो D-A-Y-D-R 10Pi सेंटीमीटर ठीक है? यानि यानि हमारा जब R इक्वल टू 5 सेंटीमीटर है जब R इक्वल टू 5 सेंटीमीटर तब तब हम लोग ये कहेंगे बिरित का 6 तरफल तब बिरित का 6 तरफल 10Pi 10Pi और D-A-Y-D-R है तो इसको हम लोग यूनिट जो है सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर से उपर नीचे गुड़ा करके लग देंगे सेंटीमीटर स्कॉयर बटा सेंटीमीटर तो उपर हमारा क्या हो गया एरिया के यूनिट नीचे तरफल जागा तो 10Pi सेंटीमीटर स्कॉयर पर सेकेंड की दर से बदल रहा है इस सिंपल सा क्वेस्टन हम लोगों ने कर लिया क्वेस्टन नमबर टू आपका एकजामपल टू एक घन का आयता 9 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड की दर से बढ़ रहा है यद इसके कूर की लंबाई 10 सेंटीमीटर हो तो इसके प्रिष्ट का छेतरफल किस दर से बढ़ रहा है तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हमारे पास given information क्या-क्या है हमारे पास क्या है एक घन है कोई क्यूब एक घन है जिसकी जो है कोर की लंबाई हैं लोग मान लेते हैं कि ए है यह हमारे क्या हो गया घन आयतन नाइन सिंटिमीटर क्यूब पर सेकंड की दर से बढ़ रहा है तो तो लोग अगर घन की माना घन की एक कोर की लंबाई ए है घन के एक कोर की लंबाई ए है तो घन का आयतन हमारे क्या हो जाएगा घन का आयतन जो घन का आयतन वी से अगर देनोट करें तो क्या होता भुजा क्यूब यानि यह हो जाएगा एक्यूब और जो घन का प्रिष्ट का छेतरफल है घन का प्रिष्ट छेतरफल इसको लोग एस से लिखें तो घन के छे प्रिष्ट होते हैं और सभी क्या होते हैं वरगा कार तो ए इंटू ए एक का हो जाता है ए स्कोर तो शिक्स इंटू ए स्कोर यह हमारा प्रिष्ट ए छेतरफल हो जाएगा अब यह कह रहे हैं कि घन का आयतन 9 cm3 पर से दर से बढ़ रहा है जब उसके कोर की लंबाई क्या है 10 cm है यानी आयतन में परिवर्तन की दर हमारा दिया है 9 cm3 पर से डर तो आयतन हमारा कोर पर निरभर कर रहा है तो आयतन किसके साफेच बतलेगा कोर के साफेच तो dv by da यानि a के साफेच अगर दोनों तरफ हम लोग differentiation कर दें तो a cube का differentiation 3a square और यह जब कोर के लंबाई 10 cm है तो यह दिया है हमारा यानि dv by da dv by da जब हमारा a बराबर है 10 cm तो this equal to यहां से देखें तो क्या हो जाएगा 3 into 10 cm का whole square this equal to 100 यानि 300 cm square यानि dv by da जब यह बराबर 10 cm है तो यह क्या हो गया 300 cm square अच्छा यहां पर एक point हमको यह भी देखना है कि जो घन का आयतन है वो समय के सापेज वड़ा 9 cm cube पर second तो यहां पर हम लोगों का core के सापेज यह नहीं लिख पाएंगे कि यह क्योंकि जो परिवर्दन हो रहा है वो हमारा core के सापेज नहीं दिया है यह क्या हो गया हमारा आयतन में परिवर्दन core के सापेज और हमारा क्या दिया हुआ है आयतन में परवर्तन की दर समय के साप एच मातरक से पता चला तो dv by dt हमको करना पड़ेगा यहां से यानि अगर हम लोग यहां पर कहें simply तो यह हमारा जो दिया है यह dv by dt equal to 9 cm3 per second dv by dt यानि आयतन में समय के साप एच परवर्तन की दर आपका दिया है 9 cm3 per second dv by dt यहां लोग लिख लेते हैं यहां क्योंकि पता चलेगा आपको कि क्यों यह गलत काटा है dv by dt क्या है आयतन में कोर के साप एच परवर्तन की दर तो यहां पर हमको कोर के साप एच परवर्तन नहीं करना हमको समय के साप एच तो डिफ्रेंसेशन अगर करेंगे आप तो t के साप एच करेंगे तो v equal to a cube है तो dv by dt equal to a cube का हो जाएगा 3a square और फिर a का हमारा हो जाएगा d a by dt यह डिफ्रेंसेशन तो आपको पता ही है तो t के साप एच के तो dv by dt equal to 3a square d a by dt अच्छा d a by dt को हम लोग क्या बोलें d a by dt यह हमारा कोर में परवर्तन की दर है तो dv by dt हमारा दिया है 9 cm3 per second तो 9 cm3 per second equal to 3a square और यह हमारा कब दिया है dv by dt जब हमारा कोर दिया है 10 cm जब a बराबर क्या है आपका 10 cm तो a की value 10 यहां पर रखेंगे तो 3 into 10 cm का whole square d a by dt तो यहां से हमको किसकी value मिल जाएगी d a by dt की value मिल जाएगी d a यानि कोर में समय के सापेज परवर्तन की दर तो यह भाग में चला जाएगा तो यह 9 है तो 3 हो गया तो 3 इसको पूरा लिख देते हैं तो 3 cm3 पर second अपान यह हो जाएगा 100 cm2 तो यह unit अगर cancel करें तो यह आपका जाएगा 3 अपान 100 cm2 पर second यानि d a by dt जब हमारा कोर की लंबाई 10 cm है तब d a by dt आगया 3 by 100 cm2 सिंपल सी बात है प्रिस्ट का छेतरफल किस दर से बढ़ रहा है यह हमको निकालना है तो प्रिस्ट यह छेतरफल के differentiation 2a और फिर d a by dt यही हमारा d s y dt क्या है प्रिस्ट में प्रिस्ट में प्रिस्ट यह छेतरफल में प्रिस्ट की दर तो d s by dt equal to d a by dt इसको equation number one हम लोग मान लेते हैं अब इसमें हम लोग put कर देंगे तो 12 into और यह हमको कब चाहिए जब a बराबर हमारा क्या है 10 है बराबर 10 cm है तो 12 into 10 cm गुड़े d a by dt हमारा है 3 by 100 cm पर सेकेंड तो d s by dt हमारा हो गया यह हो गया 10 से 10 कैंसिल होगा 36 upon 10 यानि 3.6 cm2 पर सेकेंड तो यह जो है simple सा question था हमारा कि इसमें आपको जो घं का आयतन दिया था वो 9 cm3 पर सेकेंड की दर से बढ़ रहा था ठीक है यानि d by dt हमारा दिया था ठीक है d तो अगर घं के core के लंबाई यह हो तो आयतन हमारा होता है a की और प्रिस्टे छेथपल होता है 6 a square तो यह d by dt हम लोग के थे यह नहीं करना है क्यों क्योंकि हमारा यह आयतन में core के साप h पर वरतन की दर बताएगा लेकिन यहां पे जो है समय के साप h पर वरतन हो रहा है तर तो d by dt चाहिए यानि d by dt at कम जब core के लंबाई 10 cm है तो d by dt जब यह बरावर 10 cm है तो यह हमारा given है 9 cm3 पर सेकेंड और हमको प्रिस्टे छेथपल में पर वरतन के दर निकालना है यानि d by dt निकालना है तो d by dt अगर हम लोग यहां से निक दालें differentiate करें दूनों साहिए तो 3a square da by dt तो d by dt यह हमको पता है यह बरावर 10 पे 9 cm3 पर सेकेंड तो this equal to यह हमारा कब है जब a equal to 10 है तो यहां से हमारा da by dt पता चल गया और s equal to 6a square तो differentiate करेंगे ds by dt equal to 6 into 2a da by dt त वारा a da by dt और a 10 cm da by dt के value यहां रख दिये तो यह हमारा प्रिष्टी छेत्रफल में परवर्तिन की दर पता चल गई कि क्वेस्चन नंबर 2 हो गया आपका क्वेस्चन नंबर 3 कि क्वेस्चन नंबर 3 आपका एक इस्थिर जील में एक पत्थर डाला जाता है और तरंगे बृत्तों में 4 cm पर सेकेंड की गत से चलती है जब बृत्ताकार तरंग की गत 30 cm है तो उस छड़ घिरा हुआ छेतरफल कितनी तीजी से बढ़ रहा है तो ये question हुमारा क्या कह रहा है कि कि इसको थोड़ा समझ लेते हैं यका समझ आपका कोई घील है एक पत्थर डाला जाता है और त्रंगे बृत्तोंए जो आप पत्थर डालते हैं घील में तो ये ऊज़र बड़त के रूप में ऐसे बढ़ती चले जाते हैं छोटा विरत फिर बड़ा विरत फिर और बड़ा विरत तो जब पत्थर डाला गया तो तरंगे विरतों में 4 cm पर सेकेंड की गत से चलती हैं यानि यहां पर हमारा जो दिया है त्रिज्जा जो तरंगे चल रही है उनकी जो त्रिज्जा बदल रही है वो किसे साथ से बदल रही है 4 cm पर सेकेंड तो dr by dt यानि जो त्रिज्जा में परिवर्तन की दर समय के सापेश दिया है यह 4 cm पर सेकेंड यह पुछा जब बृत्ता कार तरंग की त्रिज्जा 10 cm है तो उस छड घिरा हुआ छेतरफल कितनी तेजी से बढ़ रहा है तो किसी समय पर हम लोग मान लेंगे कि हमारी क्या है त्रिज्जा आर है किसी समय पर जो है त्रिज्जा जब आर है तो उस समय घिरा हुआ छेतरफल क्या होगा जब त्रिज्जा आर है माना वाना किसी च्छाड तरज्या आर है तब उस समय जब तरज्या आर होगी किसी समय तो उस समय जो घिरा हुआ छेतरफल होगा वो कितना होगा आपका तो मैं गिरा हुआ छेतरफल इसको अगर हम लोग जो है गिरा हुआ छेतरफल इसको ए से कहें तो ए बराबर क्या होगा पाई आर स्क्वाइर क्योंकि किसी समय तरज्या आर है तो जो छेतरफल होगा वो जो गृत का छेतरफल होगा वो क्या होगा आपका पाई आर स्क्वायर तो चेतरफल जब ए होगा तो तिरज्या हमारी होगी पाई आर स्क्वायर तो क्या पूछा है उस छड़ घिरा हुआ चेतरफल कितनी तेजी से बढ़ रहा है यानि दी ये बाई डी टी हमारा पूछा है दी ये बाई डी टी यानि छेतरफल में परिवर्तन समय के सापेच कब जब हमारा क्या है जब तरिज्या आर इक्वल टू क्या है तेन सेंटिमीटर तो ये हमारा जो है क्वेस्टन मार की ये हमको पूछा है तो dr y dt दिया है तो a बराबर pi r square है तो a बराबर pi r square तो दोनों side हम लोग क्या करते हैं समय के सापेच t के सापेच differentiate कर देते हैं तो d a y dt हमारा हो जाएगा pi तो constant है 2 r square का 2 r dr y dt ये कहां से हमको मिला दोनों पच्छों का हमने t के सापेच होकलन कर दिया दोनों पच्छों का t के सापेच होकलन करने पर अब d a by dt हमारा पूछा है जब r equal to 10 है तो d a by dt कब है जब r equal to 10 cm है तो यहाँ पे हम लोग r की value क्या रख देंगे 10 cm 2 by r की जगा पे 10 cm और d a by dt ये समीकरण नंबर 1 है इसकी value रख देते हैं इसको समीकरण नंबर 2 मान लेते हैं तो d a by dt की value है 4 cm per second यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे की समीकरण 1 से d a by dt कामान समीकरण 2 में रखने पर और r equal to 10 cm भी हम लोगों ने रखा है क्योंकि d a by dt हमको क्या चाहिए जब r 10 हो तो यहाँ पे r की जगा पे 10 रख देंगे हमारा क्योंगे 20 85 85 और यूनिट आपकर क्योंगे सेंटी मीटर स्कौायर पर सेकेंड यानि जब r equal to 10 cm है हम लोग कह सकते हैं कि जब r equal to 10 cm है तब तब बिर्त का 6 तरफल 85 cm2 पर सेकंड की दर से बढ़ रहा है कि क्वेस्टन नम्बर 3 आपका कंप्लीट हो गया है कि 3456 तीन क्वेस्टन और हैं यह हम लोग नेक्स्ट में करेंगे